हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका eMentors के यूट्यूब चैनल में। आज हम डिस्कस कर रहे हैं क्विज नंबर 111 CHSL 2019 Tier 1 के 19th March की आफ्टरनून शिफ्ट हम डिस्कस करेंगे। क्विज के माध्यम से आपको हर क्वेश्चन के लिए 5 सेकंड्स का टाइमर दिया जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन जैसे ही स्टार्ट होगा आपका टाइमर स्टार्ट हो जाएगा। चलिए बिना किसी देरी के अपनी वीडियो की शुरुआत करते हैं। क्विज नंबर 111 हम डिस्कस करेंगे। क्विज का रिव्यू जरूर दीजिएगा। हमारे टेलीग्राम चैनल डेडिकेटेड है सिर्फ Quizzes के लिए, quiz English by eMentors का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 1 आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी। पहले समझने की कोशिश करते हैं कि टेम का मतलब क्या होता है। देखिए टेम का मतलब होता है जब आप किसी जानवर, पक्षी, किसी को भी आपने ऐसे इसको पास इन्वायरमेंट ऐसे क्रिएट करते हैं कि वो लोगों से डरता नहीं है, ठीक है। तो वो चीज़ होती है आपके पास टेम करना, कि आप उनके साथ रहने लग जाता है, ठीक है। जैसे आपके पास कह सकते हैं आपके पास डोमेस्टिक एनिमल्स होते हैं, उनको करना एक टाइप का, उनको टेम करते हैं हम, यानी एक टाइप का क्या है, वर्ब है आपका, ठीक है। तो उनको टेम करना, वो लोगों के साथ रहते हैं, मिलजुल के रहते हैं, उनके साथ रहते हैं, तो उनको एक टाइप का टेम किया गया आपने। दूसरा इसका मतलब होता है किसी भी, किसी भी चीज़ का इमोशन या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को क्या करना, एक ईजिली इसको कंट्रोल करना है। तो यानी कि ईजिली कंट्रोल करना या किसी को डोमेस्टिकेट करना, ठीक है, डोमेस्टिकेट एनिमल्स करना, बर्ड्स करना, वो चीज़ होती है यहाँ पर टेम, ठीक है। एंटोनिम इसका हो गया अपसेट, ठीक है, क्योंकि आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं, टेम कर रहे हैं, किसी को वो कर रहे हैं, कह सकते हैं आप उसको लेस पावर कर रहे हैं, लेस पावरफुल कर रहे हैं, या इसको इजीली कंट्रोल कर रहे हैं। और यहाँ पर आप अपसेट से क्या कर रहे हैं, इसको बिल्कुल ही एनॉय कर रहे हैं, एंग्री कर रहे हैं, मतलब उसको क्या कर रहे हैं, एक टाइप का इसको आपको अनकंट्रोल कर रहे हैं इसको, ठीक है, आप बिल्कुल गुस्सा दिला रहे हैं एक टाइप का, तो इसलिए यहाँ पर ये करेक्ट हो गया, ठीक है, दूसरे मीनिंग के हिसाब से, ठीक है। कंट्रोल का मतलब तो आपको पता ही यहाँ पर क्या हो गया, ये इसका क्या हो गया, सिनोनिम हो गया एक टाइप का, ठीक है। डोमेस्टिक आप, डोमेस्टिक जो आपके एनिमल्स होते हैं, पेट एनिमल्स, उनको आप कंट्रोल ही तो करते हैं, आपको सिखाते हैं उनका बिहेवियर, तो वो चीज़ हो गई, तो ये सिनोनिम हो गया, इसलिए ये गलत हो गया यहाँ पर। रिस्ट्रेन, रिस्ट्रेन का मतलब क्या होता है, जब आप क्या करते हैं रिस्ट्रेन करते हैं तो आप क्या करते हैं, आप रोकते हैं किसी चीज़ को, स्टॉप करते हैं किसी को कोई काम करने से, वो भी स्पेशली कैसे, आप फिजिकल फोर्स यूज करके, ठीक है। तो ये भी क्लियर हो गया होगा आपका मीनिंग इसका रिस्ट्रेन का। सैंक्टिफाई, सैंक्टिफाई मतलब करना आप किसी को कहते हैं शुद्धिकरण करना एक टाइप का, जब गंगा जल छिड़कते हैं तो वो चीज़, टू मेक समथिंग होली, वो हो गया आपके पास सैंक्टिफाई, ठीक है। चलिए चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसका करेक्ट ऑप्शन होगा आपके पास ऑप्शन नंबर बी। देखिए री इन्वेंटिंग द व्हील का आपको बनाते हैं ईडियम, ठीक है। अब आप समझने की कोशिश कीजिए, री इन्वेंटिंग द व्हील, ठीक है। इन्वेंट मतलब इन्वेंट वही चीज की जाती है जो आप पहली बार कर रहे हैं, ठीक है। इन्वेंट और डिस्कवरी में आपका डिफरेंस पता होना चाहिए। अब व्हील का इन्वेंशन तो पहले हो गया, आप उसको दोबारा से इन्वेंट करके क्या अलग करना चाह रहे हैं, ठीक है। जो आप कोई भी चेंजेस करते हैं ना, वो उसको कहते हैं इनोवेशन। इसको इन्वेंट वर्ड यूज नहीं करते। जैसे अगर आपने लिखा होता री इनोवेशन, तब इसका मीनिंग कुछ और हो जाता है इसका, अ, ईडियम का। यहाँ पे इन्वेंट, दोबारा से उसको इन्वेंट करें, व्हील में कुछ आप नया थोड़ा इन्वेंट कर देंगे, आप जो भी नया चीज जो भी ऐड करेंगे वो इनोवेशन होगा, ठीक है। इसका मतलब होता है आपका समय बर्बाद करना, यानी कि wasting one's time for things that have already been satisfactorily done, ठीक है। जो ऑलरेडी हो चुकी चीज़ें, आप बिल्कुल उनको चीज़ों को दोबारा अपना उस टाइम को उस पर आप क्या कर रहे हैं, टाइम वेस्ट कर रहे हैं, उनमें कुछ ना कुछ चेंजेस करके, ठीक है। आप इन्वेंट कर रहे हैं, इन्वेंट का मतलब होता है लार्ज स्केल पे चेंजेस करना मतलब नई चीज़ आपको बनाना। इनोवेशन का मतलब होता है कुछ चीज़ें ऐड करना मतलब एग्जिस्टिंग चीज़ें जो डिस्कवर्ड हो चुकी हैं इन्वेंट हो चुकी हैं, जो भी चीज़ें उनमें ऐड करना, ठीक है? तो चलिए, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़। इसका करेक्ट ऑप्शन होगा आपके पास। डैमेज यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपको पूछा था टार्निश का आपको बताना है यहाँ पर आपको सिनोनिम तो पहले टार्निश का मतलब समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है? टार्निश का मतलब होता है किसी भी सरफेस या किसी भी जो आपके पास व्यक्ति है उसकी इमेज को टार्निश कर देना मतलब एक टाइप का काला कर देना। काला जब करते हैं उसकी इमेज करते हैं, आप उसकी इमेज को क्या डाउन कर रहे हैं या उसको डिग्रेड कर रहे हैं उसकी इमेज को तो वो चीज़ होती है आपके पास, या कहते हैं आम भाषा में काली पोत देना तो वो चीज़ होती है आपके पास। किसी की भी चीज़ की रेपुटेशन को, किसी की ओपिनियन को, किसी भी आपकी जो चीज़ है उसकी सरफेस को, जैसे अगर वो चमक रही थी तो उसको डार्क बना देना तो वो चीज़ कहलाती है आपके टार्निश। तो आपके पास सिनोनिम पूछा था तो क्या कर रहे हैं एक टाइप से क्या कर रहे हैं डैमेज कर रहे हैं ना, आप क्या कर रहे हैं डैमेज कर रहे हैं उसकी फिजिकल ब्यूटी, किसी की फिजिकल जो भी सोसाइटी में स्टेटस है, ओपिनियन है, जैसे इस रिस्पेक्ट है, तो उसको आप डैमेज कर रहे हैं एक टाइप का, ठीक है, वो चीज़ हो गया तो इसलिए करेक्ट हो गया। अब समझने की कोशिश करते हैं अपीस का मतलब है, आपने सुना होगा जनरली पॉलिटिक्स में अपीसमेंट पॉलिटिक्स, तो होता क्या है आपके पास जो भी आपके पास एक एंग्री जो ग्रुप होता है, ठीक है, वो किसी चीज़ से सरकार के किसी कदम से अगर नाराज़ हो गया है तो सरकार क्या करती है एक टाइप का लॉलीपॉप दे देती है उनको, ठीक है, थोड़ी देर शांत करने के लिए। तो कोई भी चीज़ आप किसी भी चीज़ जो भी आपके पास जो भी कोई गुस्सा हो रहा है, जैसे बच्चा है और गुस्सा हो रहा है, थोड़ी देर गुस्सा में खेलने देने खेलने आपने क्या लॉलीपॉप पकड़ा दी, तो वो चीज़ अपीस का मतलब होता है किसी भी एक पर्टिकुलर ग्रुप को जो एंग्री है उनको थोड़ा शांत कर देना, मेक देम काम और less angry by giving them what they want, ठीक है, जो जिनको चाहिए उनको तुरंत दे दीजिए, तो वो चीज़ होती है आपके पास अपीस, यही होता है अपीसमेंट पॉलिटिक्स, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हाइटन का मतलब क्या होता है, हाइटन का मतलब होता है किसी चीज़ को ना बढ़ा देना एक टाइप से, ठीक है, तो कहने का मतलब है कि टू मेक समथिंग स्ट्रॉन्गर और इंक्रीज, ठीक है, बढ़ाने के सेंस में होता है। डेकोरेट करना मतलब चमका देना, आप बिल्कुल जानते हैं जब दिवाली में डेकोरेशन तो वही चीज़ आपके पास कुछ ना कुछ लाइटिंग्स करके आप उसकी क्या इमेज को चमका रहे हैं एक टाइप का, ठीक है, वो चीज़ होगी। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसका करेक्ट ऑप्शन हो गया आपके पास अकोमोडेट, ठीक है, समझने की कोशिश करते हैं पहले वर्ड मीनिंग्स क्या क्या हैं इनके, ठीक है, बाद में देखेंगे। टॉलरेट का मतलब क्या होता है, जैसे आपने सुनेंगे आप ये इंटॉलरेंट की डिबेट चल रही है आपके आप, आज, आजकल, तो कहने का मतलब है टॉलरेट का मतलब होता है कि किसी भी व्यक्ति को वो चीज़ की अनुमति देना करने की जो आप एग्री नहीं करते हैं या आप लाइक नहीं करते। कहने का मतलब है आप उससे क्या कहते हैं, कोई आप उसको उसको जो भी आप वो चीज़ कर रहे हैं उससे आप क्या कहते हैं संतुष्ट नहीं है, एग्री नहीं है या आपको अच्छी नहीं लगती वो चीज़ वो कर रहा है, फिर भी आप उसको अलाउ करते हैं, वो होता है टॉलरेट। इंटॉलरेंट मतलब असहिष्णु, मतलब आप उसको वो चीज़ करने ही नहीं दे रहे हैं जो आपको वो अच्छी नहीं लगती, वो चीज़ हो गई। तो टॉलरेंट वर्सेस इंटॉलरेंट समझ में आ गया। टेम्परेट का मतलब होता है ना ही ज़्यादा ठंडा ना ही ज़्यादा गर्म वाली चीज़, मतलब माइल्ड एक, एक टाइप का आप कह सकते हैं। तो आपके पास टेम्परेट क्लाइमेट जोन्स आपने सुने होंगे, तो mild temperature without extremes of heat and cold आपके पास हो गया टेम्परेट।
प्रोमलगेट प्रोमलगेट का मतलब होता है आपके पास ये दो मीनिंग होते हैं इसके। या तो एक चीज़ होता है आपके ऑफिशियली जब आप कोई न्यू लॉ या कोई भी नई चीज़ आती है तो आपको इसको कहते हैं प्रोमलगेट करते हैं, ठीक है। और सेकंड मतलब जो होता है इसके पास किसी भी चीज़ को ना या किसी भी आइडिया को, किसी भी कोई भी कोई भी आपके पास विचार हो सकते हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में क्या करना है, स्प्रेड करना या उनको अवेयर करवाना उस चीज़ को। तो वो चीज़ होती है, दो मीनिंग होती है, तो ऑफिशियली किसी लॉ को बताना और एक मास मीडिया में आपके पास किसी भी आइडिया बिलीफ को प्रोपगेट करना, ठीक है। अकोमोडेट, अब इसमें स्पेलिंग की क्या मिस्टेक हो गई, यहाँ पे हमेशा ध्यान रखेंगे अकोमोडेट में हमेशा डबल सी और डबल एम आता है, ठीक है। तो इसकी करेक्ट स्पेलिंग हो गई A double C O double M O D A T E, ठीक है। अकोमोडेट, अकोमोडेट का मतलब होता है कि मतलब किसी अकोमोडेट करते हैं, किसी को आप रहने की वो देते हैं, जैसे आपके रहने के सेंस में अगर आप देखेंगे तो कि आप किसी को एक घर का एक कोना देते हैं ताकि वो भी आपके साथ रूम में रह सके, तो अकोमोडेशन आपने सुना होगा, ठीक है। तो वो इसी से आया है, तो to provide somebody with room और प्लेस टू लिव इन, सोने के लिए, रहने के लिए, ठीक है। तो ये चीज़। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसका करेक्ट ऑप्शन हो गया आपका ऑप्शन नंबर डी। पहले समझने की कोशिश करते हैं यहाँ पर कह रहा कह रहा है a situation requiring a choice between two equally undesirable, ठीक, ये बहुत important point, equally undesirable alternatives या कह सकते हैं ऑल्टरनेटिव्स या चॉइसेस और कंफ्यूजन, ठीक। कहने का मतलब है आपके पास एक तरफ कुआँ एक तरफ खाई, तो वो वाली सिचुएशन जब भी आपके पास आएगी तो वो क्या कहलाएगी आपके पास डिलेमा में, ठीक है। क्योंकि आप दूसरी चीज़ भी चूज नहीं कर सकते, कोई भी चीज़, दोनों ही की है आपके पास, नेगेटिव है आपके पास, एडवर्स इफेक्ट दे रही है आपकी आपके ऊपर, ठीक है। तो वो चीज़ होती है डिलेमा। इंस्टेबिलिटी, यहाँ पर आपके पास स्टेबल नहीं, जो चीज़ स्टेबल ना हो मतलब फिक्स ना हो या इक्विलिब्रियम स्टेट में ना हो, ठीक है, वो चीज़ हो गई आपके पास। कॉम्प्लिकेशन, कॉम्प्लिकेशन होता है, आपने सुना होगा ये जनरली जब आप सर्जरीज में जाते हैं तो आपके पास ये ऑपरेशन होने वाला है, आपको बताते हैं, फॉर्म फिल करवाते हैं आपके पास कि आपके पास कुछ कॉम्प्लिकेशंस आ सकती हैं सर्जरी के दौरान पेशेंट में, ठीक है। कॉम्प्लिकेशन का मतलब क्या होता है, कोई ऐसी एक ऐसी चीज़ जो सिचुएशन को क्या है डिफिकल्ट बना देती है, तो वो चीज़ होता है कॉम्प्लिकेसी का मतलब। जैसे आपके सर्जरी में कॉम्प्लिकेशन आफ्टर द सर्जरी आप डेवलप करते हैं तो वो चीज़ें होती हैं आपके पास, ठीक है। कॉम्प्लिकेशन का मतलब है ना डिफिकल्टी डेट अराइज, जो चीज़ आपके पास डिफिकल्टी या कह सकते हैं आपके पास कठिनाई उत्पन्न करे, ठीक है। कॉम्प्लिकेशन भी करेक्ट हो गया, यहाँ पे समझ में आ गया होगा मीनिंग। सोफिस्टिकेशन का मतलब, ये सोफिस्टिकेशन का मतलब होता है आपके पास केशन है, मतलब आपके पास क्या नाउन है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ आपके पास, वो ऐसी जिसके पास एक्सपीरियंस होता है, किस चीज़ का एक्सपीरियंस, उस व्यक्ति के पास जिसके पास भी एक्सपीरियंस है वर्ल्ड और नॉलेज का, ठीक है, नॉलेज ऑफ फैशन, कल्चर, कोई भी अदर जो भी चीज़ जो आपके पास, जो सोशली कह सकते हैं, कोई भी आपके पास सोशल, आपके पास सोशल कंटेक्स्ट में जो भी चीज़ इंपॉर्टेंट है, जैसे सोशल बिहेवियर हो गया, कुछ भी उसके पास क्या है, उस चीज़ के नॉलेज है, मतलब एक्सपीरियंस भी है, नॉलेज भी है, तो वो चीज़ होता है सोफिस्टिकेशन, ठीक है। और एक मीनिंग होता है आपके पास कोई ऐसी जो है आपके पास ऐसी काबिल काबिलियत जिससे आप समझ सकते हैं कि एक मुश्किल से मुश्किल शब्द को और आपके पास आइडियाज़ को, ठीक है, वो चीज़ भी आपके पास सोफिस्टिकेशन है। तो दो मीनिंग होते हैं इसके, ठीक है। आशा करते हैं समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
इसका करेक्ट ऑप्शन होगा आपके पास ऑप्शन नंबर बी। देखिए यहाँ पे रॉन्ग स्पेलिंग, ये ये इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन रहेगा, आपको ध्यान से सुनिएगा इसको। रॉन्ग स्पेलिंग आपको इसमें चूज करनी थी, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए स्क्रूटनाइज, यहाँ पे भी जेड लिखा हुआ है, कॉम्प्रोमाइज यहाँ पे भी जेड, यहाँ पे भी जेड, यहाँ पे भी जेड। तो जो आपके पास जो, जो आप क्वेश्चन पूछ रहे हैं आपके पास, जो भी एग्जाम बनाया होगा ये क्वेश्चन, वो टेस्ट क्या करना चाह रहा है आपसे, वो टेस्ट ये करना चाह रहा है कि आपको American English versus British English के वर्ड्स पता है कि नहीं पता है। देखिए आपके स्क्रूटनाइज जो होता है आपके पास, ठीक है, स्क्रूटनाइज में भी देखिए आप जेड यहाँ पे लिखा हुआ है, इसमें भी जेड लिखा हुआ है, यहाँ पे भी जेड है और यहाँ पे भी जेड है, ठीक है। अब देखिए ये जेड वर्सेस एस का एरर बनता है आपके पास स्पेलिंग मिस्टेक में, ठीक है, जब जेड और एस, ठीक है, कई जगह आपके पास अब जब आप जेड देखेंगे तो स्क्रूटनाइज में आपने क्या देखा, जेड मिला आपको, ठीक है, तो स्क्रूटनाइज में जेड मिला और आपको कॉलोनाइज में जेड मिला। तो ये चीज़ें क्या होती है आपके पास वेरी करते रहती हैं। तो इसमें होता क्या आपके पास, जब स्क्रूटनाइज का मतलब क्या होता है, किसी भी चीज़ को ना एग्जाम करना, केयरफुली किसी चीज़ को एग्जामिन करना। जैसे आपके पास जो आपके ऑडिट्स होते हैं उसमें स्क्रूटनी होती है आपकी, तो केयरफुली किसी चीज़ को एग्जामिन करना। तो इसमें जो एरर जो आता है आपके पास, जेड और एस का एरर आता है, यानी कि जेड जो होता है आपके पास, ध्यान दीजिएगा हमेशा जहाँ पे भी एरर एस टाइप का आएगा वहाँ पे जेड जो होता है आपके पास वो किसमें यूज होता है आपका, अमेरिकन इंग्लिश में, ठीक है, और एस जहाँ पे यूज होगा आपके पास वो हो गया आपके पास ब्रिटिश इंग्लिश, ठीक है। तो कहने का मतलब है ये आपके पास दोनों जगह आपके पास करेक्ट होता है, आपके पास जेड में भी, आपके अमेरिकन इंग्लिश में भी जेड यूज होता है और ब्रिटिश इंग्लिश में जेड एस यूज होता है। तो दोनों जगह ये आपके पास वर्ड की स्पेलिंग सही मानी जाती है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपके स्क्रूटनाइज जो होता है आपके पास, इसमें एस वाला भी के स्पेलिंग होती है, ठीक है, तो वो ब्रिटिश इंग्लिश में होती है, ये आपके पास अमेरिकन इंग्लिश में दी होती है, इसलिए करेक्ट स्पेलिंग हो गई, ठीक है। ऐसे अगर आप कॉम्प्रोमाइज में जाएंगे ना तो यहाँ पर ऐसा नहीं होता, कॉम्प्रोमाइज में सिर्फ जेड की स्पेलिंग आपके पास वैलिड हो, वैलिड होती है, चाहे वो अमेरिकन इंग्लिश हो चाहे वो ब्रिटिश इंग्लिश हो, ऐसा इसमें यहाँ पे कोई डिफ्रेंशिएशन नहीं होता, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर ये आपके पास रॉन्ग स्पेलिंग हो, क्यों? क्योंकि यहाँ पर C O M P R O M I S वाला ही करेक्ट होता है, तो इसलिए रॉन्ग हो गया यहाँ पर। कॉलोनाइज के सेंस में भी यहाँ पर पास एस जो था वो ब्रिटिश इंग्लिश में आता है, वो भी सही होता है, और ये वाला भी सही होता है जो आपके पास अमेरिकन इंग्लिश में आता है। कॉलोनाइज करने का मतलब क्या होता है, जैसे आपके पास किसी भी एरिया के ऊपर ना कंट्रोल अपना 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 आ, अपना स्थापित कर देना। जैसे आपने ब्रिटिश कॉलोनीज, तो इंडिया भी एक थी ब्रिटिश की कॉलोनीज थी, उन्होंने क्या था बाय फोर्स या कोई भी मीडियम आपके पास कह सकते हैं पॉलिटिकल, उन्होंने हमारे एरिया को कंट्रोल के अपने एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल के अंदर लिया, तो वो चीज़ कॉलोनाइज होती है। तो ये ब्रिटिश आपके पास ब्रिटिश इंग्लिश में भी सही होता है एस वाला, और अमेरिकन इंग्लिश वाला जेड भी सही होता है, ठीक है। तो इसलिए आपके पास ये रॉन्ग स्पेलिंग नहीं हुई। उसके बाद आपके पास option number D sympathise. Sympathise का मतलब क्या होता है, जब आप कहते हैं feel you feel sorry for somebody, किसी की समस्या के प्रति आपके पास कोई, आप जैसे आप किसी के घर में मृत्यु हो तो आप फैमिली के प्रति कहते हैं सिंपैथाइज करते हैं, तो टू फील सॉरी आपके पास सिंपैथाइज होता है। इसमें भी आपके पास जेड वाला भी सही होता है, आपके पास एस वाला भी सही होता है, मतलब कि यानी कि अमेरिकन इंग्लिश भी सही होती है आपके पास और इंग्लिश आपके पास ब्रिटिश इंग्लिश भी सही होती है, तो इसलिए करेक्ट स्पेलिंग होगी। सिर्फ ध्यान देना है कुछ ऐसे अपवाद होते हैं, कुछ एक्सेप्शन होते हैं जहाँ पर आपके पास सिर्फ एक ही टाइप की स्पेलिंग सही होती है, तो जेड ही सही हो गया, एस ही सही हो गया। जैसे कॉम्प्रोमाइज में आपके पास सिर्फ एस वाली स्पेलिंग सही है, यानी करेक्ट स्पेलिंग हो गई C O M P R O M I S E, ठीक है। आशा करता हूँ अच्छे से समझ में आ गया होगा जेड और एस का कहाँ पर आपके पास स्पेलिंग में पूछता है एग्जामिनर।
नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका करेक्ट ऑप्शन हो गया आपके पास रिफ्रेशिंग, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। देखिए समझने की कोशिश करते हैं, प्लेजेंट, जब आपके पास प्लेजेंट इन्वायरमेंट के बारे में बोलते हैं तो कहने का मतलब क्या है आपके, आपके पास क्या कहते हैं, आपके पास वो चीज़ प्लेजर देती है आपका, तो प्लेजर से आपके पास प्लेजेंट, और कह सकते हैं वो एक तरीके से एक्सटेंडेड मीनिंग इसका ये भी होगा कि फ्रेंडली और पोलाइट आपके पास कोई इन्वायरमेंट होता है जहाँ पर बातचीत होती है, we had a talks in a pleasant environment, ठीक है। जैसे अगर आप देखेंगे अभी गवर्नमेंट और किसान, किसान फार्मर्स ऑर्गेनाइजेशन के बीच में प्लेजेंट इन्वायरमेंट में आपके पास बातचीत हुई थी, तो वो चीज़ होती है यहाँ पे। तो प्लेजेंट का मतलब होता है फ्रेंडली भी होता है और फन, अट्रैक्टिव, गिविंग प्लेजर वो चीज़ भी होती है। तो यहाँ पे कहने का मतलब है कि रिफ्रेशिंग यानी कि लाइवली सेंस में भी आपके पास इसका मीनिंग होती है, करेक्ट हो गया इसलिए, ठीक है। उसके बाद आपका एग्जैस्परेटिंग, एग्जैस्परेटिंग का मतलब होता है कोई भी चीज़ जब आपके पास क्या इनॉय करती है, एक्सट्रीमली इनॉइंग जो भी आपके पास चीज़ होती है वो क्या एग्जैस्परेटिंग, ठीक है। ऐसे यहाँ पर टायरसम होता है, टायरसम का मतलब भी क्या होता है आपके पास एनॉइंग होता है। तो ये दोनों क्या हो गए, तुम जो चीज़ आपको क्या कहते हैं एनॉय करें आपके पास, क्या कहते हैं बिल्कुल रेगुलरली जो पिंच करें, मतलब वो चीज़ होता है एनॉय का मतलब, ठीक है। ये हो गया आपके पास दोनों सिनोनिम हो गए, ठीक है, एग्जैस्परेटिंग और टायरसम, ठीक है। बाकी सारे ऑप्शंस की मीनिंग क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका करेक्ट ऑप्शन हो गया आपके पास option number A, falling head over heels. कहने का मतलब है आपके पास बिल्कुल आपके पास किसी के प्यार में बिल्कुल मग्न हो जाना, यानी कि deeply in love with someone, ठीक है, वो चीज़ हो गई यहाँ पे। तो इसके पास हेड ओवर हील्स हो गया आपके पास करेक्ट ईडियम का मीनिंग। चलिए next question, person living in the same age with another, इसका करेक्ट ऑप्शन होगा कंटेम्प्रेरी, ठीक है। समझने की कैसे कोशिश करेंगे, कन, कौन का मतलब क्या होगा आपके पास, को का मतलब, सॉरी को का मतलब क्या होगा आपके पास, एक साथ, ठीक है, एक साथ हो गया, मैंने आपको बताया था ना को वाला आपके पास वाली चीज़ आपको बताई थी, तो को का मतलब हो गया को, को कंटेम्प्रेरी हो गया आपके पास, तो टेम्प, टेम्प मतलब टेम्पस आपके पास टाइम, तो जो सेम टाइम जो रहते हैं लोग उनको हम कहते हैं कंटेम्प्रेरी, ठीक है। यहाँ पे सेम आया था, सेम एज या टाइम कुछ भी कह लीजिए, वो चीज़ हो गई आपके पास। कॉन्फिडेंट, कॉन्फिडेंट का मतलब कॉन्फिडेंट वो चीज़ होती है जहाँ पर आपके पास कोई आपके जीवन में कोई ना कोई एक व्यक्ति होता है जिसको आप क्या कहते हैं, आप ट्रस्ट करते हैं, उसको आप सारे सीक्रेट्स बताते हैं, अपनी सारी प्राइवेट चीज़ों के बारे में उसके साथ डिस्कशन करते हैं, तो आपके पास कहते हैं एक सीक्रेट जो आपके होल्ड करता है व्यक्ति, उसको कहते हैं कॉन्फिडेंट, ठीक है। पार्टनर, पार्टनर की यहाँ तक बात करेंगे तो पार्टनर आपके पास क्या होता है, पार्टनर होता है जैसे आपके पास जो आपके पास जिसके साथ आप एक्टिविटी करते हैं, चाहे आप डांस करें, चाहे सिंगिंग करें, चाहे प्ले गेम खेलें, तो वो चीज़ जिसके साथ भी आप कोई भी एक पर्टिकुलर एक्टिविटी करते हैं एज अ टीम, वो आपका पार्टनर हो गया। कोलैबोरेशन, कोलैबोरेशन में आपके कोलैबोरेटर होता है आपके पास जो कोलैब करते हैं। आपने देखा होगा यूट्यूब में आपके पास बहुत सारे यूट्यूबर्स भी होते हैं, आपस आपस में आके कोलैबोरेशन एक साथ आते हैं और कुछ ना कुछ प्रोड्यूस करते हैं। वो प्रोड्यूस कुछ भी कर सकते हैं, आपका Video प्रोड्यूस कर सकते हैं, आपके पास वो पॉडकास्ट हो सकता है आपका, आपके पास म्यूजिक Video हो सकती है। तो कोई सी भी चीज़ के लिए ना साथ आना, ठीक है, वो होता है आपके पास दो अलग अलग या दो से ज़्यादा लोगों का साथ साथ में आना कोलैब कहलाता है, ठीक है। सारे मीनिंग क्लियर हो गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
इसका करेक्ट ऑप्शन हो गया आपके पास कंसीड यानी कि डिस्प्यूट। डिस्प्यूट का मतलब क्या होता है? देखिए जब आपके पास डिस्प्यूट आया होता है, जैसे पाकिस्तान इंडिया, इंडिया पाकिस्तान के बीच में आपके पास सर क्रीक का डिस्प्यूट है आपके पास, ठीक है। तो ये डिस्प्यूट क्या होता है, जब एक, जब दोनों पार्टी अलग अलग क्लेम करती हैं और डिसएग्री होती हैं एक पर्टिकुलर चीज़ के ऊपर, कुछ भी हो सकती है वो चीज़, ठीक है, बॉर्डर्स हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। तो वो चीज़ भी आपके पास एक, एक टाइप का ये क्या हो गया आपके पास एक डिसएग्रीमेंट टाइप का बन गया ना आपके पास डिस्प्यूट। तो डिस्प्यूट का जो अगर आप देखेंगे जो आपके पास वर्ब जो होता है उसके बाद कोई क्वेश्चन करना किसी की भी, किसी की लीगैलिटी क्योंकि वो एग्जिस्ट करती है नहीं, मैं नहीं मानता इस चीज़ को, तो वो चीज़। और एक टाइप का क्या होता है आर्ग्यूमेंट होता है आपके पास दो या दो से लोगों के ग्रुप के बीच में, कंट्रीज के बीच में एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के ऊपर डिसएग्री होना, ठीक है। बाकी आया आपके पास कंसीड। कंसीड का मतलब क्या होता है, आप शुरुआत में तो क्या करते हैं, जैसे आप मैंने मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, फिर आप क्या करते हैं कोर्ट केस लड़ते हैं, फिर आप हार जाते हैं। तो कंसीड करने का मतलब आता है आपने जो आप क्लेम कर रहे थे कि ये टेरिटरी मेरी है, ये इस पर मेरा हक बनता है, तो आपने क्या किया, लॉस कर दिया। तो losing something is your concede, ठीक है, या कंसीड यानी कि एडमिटिंग समथिंग, हाँ भाई अब मैं ये मान चुका हूँ कि ये चीज़ उसकी है। तो ये दोनों क्या हो गया, एंटोनिम हो गया ना, यहाँ पर आप एग्री नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर आप एग्री कर रहे हैं, ठीक है। ये चीज़ हो गई आपके पास डिस्प्यूट वर्सेस कंसीड, इसलिए ये आपके पास एंटोनिम हो गए। स्ट्रेंथन करना, स्ट्रेंथन का मतलब किसी की स्ट्रेंथ को बढ़ाना, ठीक है। और इम्प्यूट, इम्प्यूट का, इम्प्यूट का मतलब क्या होता है आपके पास, इम्प्यूट मतलब जो आप करते हैं कि कहते हैं कि इम्प्यूट करते हैं किसी चीज़ को, किसी चीज़ को किसी के प्रति इम्प्यूट करते हैं, impute something to somebody और समथिंग, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, जब ऐसे बोलते हैं कि इस चीज़ के लिए ना वो व्यक्ति जिम्मेदार है, और बिल्कुल ऐसे बोलते हैं अनफेयरली, ठीक है, अनफेयर मतलब कहने के तरीका जो होता है वो आपको इम्प्यूट कहलाता है। तो आप कह रहे हैं इस चीज़ के लिए वो जिम्मेदार है, ये गलती उसने करी है, but as a unfair way में आप बोलते हैं, ठीक है। तो वो चीज़ हो गया आपके पास इम्प्यूट। क्वेरल का मतलब तो होता ही झगड़ा करना है, ठीक है। तो इसी के साथ हमारे ये क्विज की explanation, video explanation quiz 111 की समाप्ति। आप क्विज का रिव्यू जरूर दीजिएगा हमारे channel quiz English by eMentors channel में जाकर इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में जरूर मिल जाएगा क्विज का, और क्विज की पीडीएफ भी आपको जरूर मिल जाएगी। प्रैक्टिस के लिए क्विज जरूर दीजिएगा, ठीक है। इसी के साथ हमारा क्विज हुआ समाप्त। मिलता हूँ आपसे मैं नेक्स्ट वीडियो में। See you again.